हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल HBACY सत्या में और आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हाउ टू क्लीन एहू फिल्टर्स सू फ्रेंड्स इस्टाड टॉपिक करने से पहले हम आपको रता देए टैप्स. कितनेवर टैप के होते हैं दो चलिये स्टार्ड करतें बताते हैं आपको कैसे हम फिल्टम को क्लीन करते हैं responsibility अतादी किस किस की होती है assistant, AC operator और technician कई side पर technician नहीं होते हैं तो BMS operator ये लोग mail करके AHU के filter करते हैं चली start करते हैं जैसे कि मैं आपको पता चुका हूँ कि AHU के filter every week को clean किये जाते हैं because ज़्यादतर जो company होती हैं उनमें Sunday Saturday को leave रहती है चुटी रहती है तो उसी दिन हम AHU के filter clean करते हैं तो AHU के filter कैसे clean करते हैं जैसे कि आप ये मेरे पीछे देख रहे हैं ये filter है तो ये filter जो है काफी गंदे हैं अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ इसमें ये धूल उड़ रही है थोड़ी सी clarity नहीं है वीडियो में manage कर लेना because AHU में light भी है but तो ये दूल इसमें से आपको उड़ती हुझी दिख रही है ये इतने गंदे हो जाते हैं एक बीक में only तो हम ऐसे इन filter को निकाल लेते हैं इसके अंदर जो आपको दिख रही है ये फिंस है और ये ऐसे एक line जा रही होती है ये coil होती है तो ये filter हमने निकाल लिया है और य तो यह जो green color की होती है ये domestic line होती है अप देख रहे हैं यह domestic line है हमें domestic line से ही एक ही filter की लीन करने होते हैं हमारे पास water के और भी point होते है यह हमारा चिल्डबाटर लाइन है ये भी हमारे पास water का point है बट हम यहां से एक हचू के फिल्टर के लीन नहीं कर सकते विकॉज यह तो चिल्ड वाटर लाइन होती है, इसमें काफी केमिकल्स डाले जाते हैं, जो कि काफी कॉष्टली होते हैं, महंगी होते हैं, तो इससे हम नहीं कर सकते, फिल्टर को, क्लीन, हम डॉमेस्टि लाइन से फिल्टर कर सकते हैं, तो ऐसे फिल्टर को हम रखेंगे, ऐसे हम, आप मैं अब मैं इस ग्रीन लाइन से पानी को हम खोल देंगा हूँ हम और उसके बाद यह दुल जायेगा। इसे दोनों तरफ से हम झाया थ this में पहले सब्सक्ता ह ही इसे पहले सुखाते ताकि यह वह इस पानी होता है तो वह उसमें न जाए अगर वो इस पर पाउनी जाएगा तो फिर उसमें जंग लगना शुरू हो जाती है तो इस तरह से हम फिल्टर अपने क्लीन कर लेते हैं और आपको बता दूँ कुछ और most important things आप लोग कमेंट अगर के भी पूछते रहते हैं how many types of AHU filter AHU filters के कितने type होते हैं तो मैं आपको उता दूँ AHU filter कई tap के होते हैं pleated filter, polyster filter, fiberglass filter, hepa filter, micro filter और और वी कई taps के AHU filters होते हैं उसके अलावा चलर कितने परकार के होते हैं चलर तीन परकार के होते हैं इवापरेटर टैप, air tap and water tap तो तीन परकार के चलर होते हैं compressor का मैं बता दूं, compressor पांच परकार के होते हैं scroll, screw और reciprocating centrifugal और rotary type तो चलिए आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ और तब तक के लिए बाई बाई और आपके दमाग में कुछ कुछ सान है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं हम कोसिस करांगे आपके हर कमेंट का जवाब देने की और अगली वीडियो होगी आपके कमेंट के आधार पर आप जो टॉपिक पर मागेंगे उसी टॉपिक पर आपको वीडियो मिल जाएगी